हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटासिड कैप्सूल का रिव्यू करने जा रहा हूँ। पेट में बनने वाली गैस, जलन और बदहजमी को दूर करने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। ली 30 मिलीग्राम कैप्सूल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। बेस्टोकेम फार्मूलेशंस इंडिया लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो 10 कैप्सूल्स का एक स्ट्रिप मार्केट में फोर्टी टू रुपीज़ का उपलब्ध होता है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस कैप्सूल में lansoprazole 30 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है। आइए फ्रेंड्स, अब देखते हैं इस प्रोडक्ट के कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, लेंसर 30 मिलीग्राम कैप्सूल जिसे divine life care private limited के द्वारा बनाया जाता है। लोटस 30 मिलीग्राम कैप्सूल जिसे ऑर्गेनिक लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। लीजा 30 मिलीग्राम कैप्सूल जिसे इंड स्विफ्ट लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। लेंसर 30 मिलीग्राम कैप्सूल जिसे एल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। और जोप्रा 30 मिलीग्राम कैप्सूल जिसे रेवेनवेल फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध ये कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर परचेस कर सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसा पहले ही मैंने आपको बताया है, यह एक एंटासिड कैप्सूल है और आपके पेट में बनने वाली एसिडिटी को कंट्रोल करता है। इस मेडिसिन का उपयोग गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिसीज़ यानी एसिड रिफ्लेक्स के लिए और पेप्टिक अल्सर डिसऑर्डर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बदहजमी के लिए, गैस बनने के लिए, एसिडिटी के लिए और सीने या छाती में होने वाली जलन के लिए भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि एंटासिड मेडिसिन के साथ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, नोजिया का होना, वोमिटिंग का होना, डायरिया का होना, फ्लैटुलेंस का होना, हेडेक होना, ये सारे साइड इफ़ेक्ट इसमें भी देखे जाते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन को इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आपके चिकित्सक के द्वारा सजेशन के अनुसार ही इस मेडिसिन को इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बताए गए डोज और ड्यूरेशन के अनुसार ही मेडिसिन को इस्तेमाल करना चाहिए। आपको इस मेडिसिन को साबुत निगलना चाहिए, तोड़ना, चबाना, कुचलना या पीसना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को एम्प्टी स्टमक यानी खाली पेट लेने की एडवाइस की जाती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, यह प्रोटॉन पंप इनहिबिटर मेडिसिन है, कहलाती है और पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है, जिसके कारण एसिड से होने वाली जो अपचन होती है और सीने की जलन या पेट की जलन होती है, इस प्रकार के लक्षणों से आपको राहत मिलती है और आप अपने रोग को कम स्थिति में पाते हैं। मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स।
यह मेडिसिन लंबे समय तक के लिए राहत प्रदान करने के लिए उपयोग करने की सलाह दी जाती है। इस मेडिसिन को लेने का जो रेजिमेन होता है वह जनरली खाना खाने से एक घंटा पहले होता है। इसके पहले भी आप ले सकते हैं एम्प्टी स्टमक में अगर आवश्यकता पड़ती है तो इसे दिन में दो बार लेने की एडवाइस दी जाती है। एसिडिटी रोकने के लिए आपको कुछ स्पेसिफिक पॉइंट पर ध्यान देना चाहिए, जैसे कार्बोनेटेड जो ड्रिंक्स होते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, उन्हें लेने से आपको बचना चाहिए। खट्टी चीज़ों को लेने से बचना चाहिए, तला भुना खाना से बचना चाहिए, कैफीन युक्त जो पदार्थ होते हैं जैसे चाय या कॉफ़ी इत्यादि के सेवन से बचना चाहिए। आपको निकोटिन युक्त पदार्थ जैसे धूम्रपान से बचना चाहिए, बीड़ी सिगरेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, शराब या अल्कोहल का इस्तेमाल प्रतिबंधित करना चाहिए। अधिक रात तक जागना या सोने से जस्ट पहले खाना खाना, ऐसी कंडीशन से भी आपको बचना चाहिए। अगर आपको मेडिसिन लेने के पश्चात बहुत लंबे समय तक दस्त बना रहता है, पेट में दर्द होता है या बुखार बना रहता है, तो आपको अपने चिकित्सक को इस बारे में सूचित करना चाहिए और मेडिसिन लेना बंद करना चाहिए। मेडिसिन को लगातार पंद्रह या बीस दिन तक लेने के पश्चात भी अगर आपको अपने लक्षणों में किसी भी प्रकार की राहत महसूस नहीं हो रही है तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है और अपने चिकित्सक से इस बारे में आपको परामर्श अवश्य करना चाहिए। इस मेडिसिन को लंबे समय तक लेने से आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो सकती हैं और उनसे कैल्शियम की डिफॉर्मिटी हो सकती है, कैल्शियम डेफिशिएंसी हो सकती है। इसलिए बेहतर होगा कि जब आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हो लंबे समय तक तो मैग्नीशियम या कैल्शियम जैसे सप्लीमेंट आपको साथ में लेना चाहिए। डॉक्टर से उचित परामर्श करना चाहिए अगर आपको इस मेडिसिन को लंबे समय तक लेना पड़े। इस मेडिसिन को लेने के पश्चात अगर आपको कुछ प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस देखने में आ रहे हैं, जैसे पेशाब की मात्रा का घट जाना, सूजन का बढ़ जाना, फ्लूइड रिटेंशन का बढ़ना, कमर में दर्द रहना, नोजिया का होना, थकान का होना, फीवर का होना, अगर ये लक्षण आपको बार बार बन रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं, तो आपको इस बारे में भी डॉक्टर से परामर्श अवश्य करना चाहिए। अब फ्रेंड्स, अगर आप मेडिसिन के कोई डोज भूल गए हैं तो जितना जल्दी हो सके आपको मेडिसिन के डोज को ले लेना चाहिए, परंतु अगर नेक्स्ट डोज का समय हो गया हो तो पिछली डोज को स्किप कर देना चाहिए। मेडिसिन को डबल कभी भी नहीं करना चाहिए, इसके प्रॉपर रेजिमेंट से ही मेडिसिन को इस्तेमाल करना चाहिए। मेडिसिन को लेने के दौरान आपको अल्कोहल के सेवन से विशेष रूप से बचना चाहिए, क्योंकि आप किसी भी प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस में पड़ सकते हैं। गर्भावस्था में अगर आप हैं या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रहे हैं या स्तनपान के पीरियड से गुजर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से उचित परामर्श करें, इसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो आपको सजगता के साथ ड्राइविंग करना चाहिए, क्योंकि मेडिसिन लेने के दौरान ऐसा देखा गया है कभी-कभी आपकी दृष्टि में प्रभावित होता है, जो इसकी देखने की क्षमता होती है आंखों की, उसमें कुछ प्रकार के प्रभाव आते हैं, दृष्टि धूमिलता जैसे साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं। इसलिए बेहतर होगा कि आप जब इस मेडिसिन का सेवन करें तो ड्राइविंग करने से बचें। किडनी रोग या लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि अपने डॉक्टर से उचित परामर्श करने के पश्चात ही मेडिसिन को आपको सेवन करना चाहिए। इस मेडिसिन को अगर किसी बेड रिडन पेशेंट को दे रहे हैं या आईसीयू में किसी पेशेंट को दे रहे हैं तो इस कैप्सूल को ओपन करके इसके जो छोटे छोटे दाने होते हैं, ग्रेन्यूल्स होते हैं, उन्हें एक सिरिंज में रखना चाहिए। सिरिंज में किसी प्रकार का फ्रूट जूस रखना चाहिए और इसकी जो ट्यूब को नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब यानी राइल्स ट्यूब से जोड़कर आपको इंसर्ट करना चाहिए और सीधे पेट में इस मेडिसिन को देना चाहिए। एक बार दिए जाने के बाद ट्यूब को साफ़ करने के लिए कुछ अधिक मात्रा में जूसेस को मिलाकर फ्लश करने से यह ट्यूब पूरी तरह से साफ़ हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेडिसिन का इंडिकेशन डॉक्टर के द्वारा सजेस्ट किया जाता है दिन में दो बार लेने के लिए, तो आपको सुबह और शाम को खाली पेट में मेडिसिन को लेना चाहिए। मेडिसिन को लेने के लिए वैसे इंडिकेशन जैसे मैंने पहले आपको बताया है, इसको क्रश नहीं करना चाहिए, पाउडर या इसके ग्रेन्यूल्स को निकाल कर अलग से सेवन नहीं करना चाहिए। भोजन करने से पहले कम से कम एक घंटे पहले आपको इस मेडिसिन को लेना चाहिए। इस मेडिसिन को लेने के दौरान ऐसी कोई भी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए जो आपकी स्थिति को बिगाड़ सकते हैं। फ्राइड या स्पाइसी फूड जो होते हैं, स्पेशली बटर हो गया, तेल, जूस, कोका कोला, चाय जैसे कॉफिनेटेड ड्रिंक वगैरह रहते हैं, लेमन वाटर या ऑरेंज जूसेस वगैरह या शराब के सेवन से आपको बचना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार के कॉम्प्लिकेशन का सामना आपको ना करना पड़े। इस मेडिसिन का जो इस्तेमाल होता है वह बच्चों के लिए गैस्ट्रो जो इरोसिव गैस्ट्राइटिस होती है उसके मैनेजमेंट के लिए किया जाता है। इसकी जो एक्टिविटी होती है यह सभी उम्र में जनरली देखने को मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने लव वन तक वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। एक बात और नोट रखें फ्रेंड्स कि किसी भी स्थिति में सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का सेवन ना करें, यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। आप अपने चिकित्सक के उचित परामर्श के पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे कंटेंट के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूं। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।